नमस्कार, मैं सचिन दुबे, आप सभी दर्शकों का INDIAN CITIZENTV में स्वागत है। मीरा भाईंदर शहर में बढ़ती चोरी और डकैती की घटनाओं के कारण मीरा भाईंदर शहर के व्यापारियों के अंदर भय और असंतोष का माहौल है। एक तरफ पुलिस जहां इन अपराधियों को पकड़ने के लिए जगह-जगह पे छापेमारी कर रही है, वहीं चोर अपनी चोरी की घटनाओं को अंजाम देने में लगे हुए हैं। बीती रात नवघर पुलिस स्टेशन के अंतर्गत एक मेडिकल स्टोर का ताला तोड़कर चोरों ने वहां पर रखी नकदी और कीमती सामानों पर अपना हाथ साफ किया। चोरी की इन घटनाओं को देखते हुए व्यापारियों ने पुलिस से मांग की है कि वह अपना पेट्रोलिंग तेज कर दे, जिससे चोरों के अंदर पुलिस का भय उत्पन्न हो जाए और शहर भय और अपराध मुक्त हो जाए।
मीरा रोड के एसके ज्वेलर्स के यहाँ दिन दहाड़े हुई एक करोड़ नब्बे लाख रुपए की लूट की गुत्थी पुलिस अभी तक सुलझा भी नहीं पाई थी कि नवघर पुलिस स्टेशन के मेडिकल के दुकान के अंदर चोरी के वायरल वीडियो ने व्यापारियों के अंदर दहशत पैदा कर दिया। व्यापारियों के अनुसार पहले चोरी रात में होती थी, लेकिन अब तो दिन दहाड़े डकैतियां पड़ने लगी है, जिसके कारण दुकानदारों के अंदर असुरक्षा की भावना है। व्यापारी चाहते हैं कि पुलिस जहां-जहां बाजार व दुकानें ज्यादा है, खासकर ज्वेलर्स की दुकानों की संख्या ज्यादा है, वहां-वहां पेट्रोलिंग का समय बढ़ाए, जिसके कारण आपराधिक मानसिकता वाले लोगों के दिलों में पुलिस का डर बैठे और अपराधों की संख्या में कमी हो।
दुकान वालों ने सीसीटीवी कैमरा, सायरन सब लगा के रखे, लेकिन उसके बावजूद क्या होता है, अपराधी हथियार के साथ में आते हैं, उससे तो मुकाबला नहीं कर सकते। और ऐसे में अगर पेट्रोलिंग चालू रहे तो काफ़ी हद तक थोड़ी सिक्योरिटी हो सकती है और इसके बारे में पुलिस प्रशासन को सोचना चाहिए। इसलिए मैं पुलिस प्रशासन से यही चाहता हूँ, प्लीज़ ज्वेलर्स वालों के ऊपर थोड़ा सा तो भी, हम लोग इतना टैक्स पेयर होते हुए भी हमारे को कोई किसी प्रकार की सिक्योरिटी नहीं मिलती है। हम चाहते हैं कि पुलिस प्रशासन से या गवर्नमेंट से कुछ ज्वेलर्स के ऊपर भी ध्यान देवे।
कि जिस प्रकार से एक के बाद एक चोरी मीरा रोड में हो रही है, तो उससे क्या है कि जितने ज्वेलर्स वाले हैं उनमें एक डर का माहौल पैदा हो गया है। मतलब जो जितना इजीली जो काम कर रहे हैं चोर लोग, वो वैसा होना नहीं चाहिए। बस मैं यही कहना चाहता हूँ। तो मेरी रिक्वेस्ट है पुलिस वालों से, मीरा रोड की जितनी भी पुलिस है उनसे रिक्वेस्ट है कि आप पेट्रोलिंग जो कर रहे हैं वो और स्ट्रिक्टली और अच्छे से करें।
ज्वेलर्स के वहां हुई डकैती की गुत्थी सुलझाने के लिए पुलिस ने कई टीम बनाई है। वह अपराधी तक पहुंचने के लिए कड़ी मेहनत भी कर रही है, लेकिन सवाल ये उठता है कि इतना कुछ करने के बाद भी चोरों के हौसले कैसे बुलंद है और वह बेखौफ होकर शहर की छोटी बड़ी दुकानों को अपना निशाना कैसे बना रहे हैं।
मोबाइल शॉप चला रहे एक दुकानदार के अनुसार अब तो डर का माहौल यह है कि उन्हें दुकान बंद करने के बाद अपने मोबाइल और कीमती सामान रात को घर ले जाना पड़ता है और सुबह वापस लाकर दुकान में रखना पड़ता है। कुछ दिन पहले पुलिस ने महानगर पालिका से, जनप्रतिनिधियों से तथा आम नागरिकों से शहर में अपराध को रोकने के लिए एक सीसीटीवी कैमरा शहर के नाम लगाने की अपील की थी, लेकिन सवाल फिर वही खड़ा होता है कि सिर्फ सीसीटीवी कैमरा चोरों और डकैतों का सुराग दे सकती है, अपराधों के होने पर लगाम नहीं लगा सकती। एसके ज्वेलर्स व जिस मेडिकल स्टोर में आज रात चोरी हुई, वहां पर न सिर्फ सीसीटीवी कैमरे इंस्टॉल थे बल्कि वो काम भी कर रहे थे। इसके बावजूद अपराधियों ने अपराध को बेखौफ होकर अंजाम दिया।
और इसी प्रकार जो चोरियाँ होती रहेगी तो ज्वेलर्स वालों का पूरा भरोसा टूट जाएगा। हमारा अनुरोध है पुलिस वालों से कि आप पूरा ध्यान दें। प्रशासन से हमारा अनुरोध है, विनती है कि वो पूर्ण रूप से ज्वेलर्स वालों पे वो जो डर बैठा है वो डर निकाले और इस प्रकार की जो चोरियाँ हो रही है, गुनहगारों को पूर्ण रूप से दंड दिया जाए।
सर, जो हिसाब से मीरा भाईंदर में चोरी हो रही है, जब हम हमारी शॉप बंद करके जाते हैं, उसके पहले हम हमारा कीमती मोबाइल या कुछ कीमती चीज़ें वो हम घर लेके जाते हैं। वो उसके लिए लेके जाते हैं सर, क्योंकि हमको डर बैठा है कि हमारी शॉप पे भी चोरी ना हो और हम छोटे व्यापारी है, वो हिसाब से हम जो कीमती सामान है वो घर लेके जाते हैं सर हम।
मीरा भाईंदर महानगर पालिका क्षेत्र में पुलिस आयुक्तालय के आने से लोगों को उम्मीद बढ़ी थी कि अब अपराधों पर लगाम लगेगी, लेकिन हाल के दिनों घटी घटनाओं को देखकर ऐसा लगता है कि अभी तक अपराधियों के अंदर पुलिस का डर नहीं बना। फिलहाल नवघर पुलिस स्टेशन के अंतर्गत घटी इस घटना की पुलिस गंभीरता से जांच कर रही है और इसमें उम्मीद जताई है कि इस घटना को अंजाम देने वाले चोरों को वह जल्द ही गिरफ्तार करने में कामयाब होंगे। शहर में जिस तरह से अपराधों का ग्राफ बढ़ता जा रहा है, उसे देखकर तो पक्के तौर पर कहा जा सकता है कि पुलिस को अपराधियों के भीतर डर पैदा करने की सख्त जरूरत है। अगर पुलिस अपराधियों के दिलों में पुलिसिया खौफ पैदा करने में कामयाब हो जाती है तो न सिर्फ शहर अपराध मुक्त होगा बल्कि भय मुक्त भी होगा। मुंबई से INDIAN CITIZENTV के लिए इम्तियाज खान के साथ निशा ठाकुर की रिपोर्ट।